नमस्ते जी, कैसे हैं आप? पवित्र वचन यूट्यूब चैनल में आपका हार्दिक स्वागत है। मैं हूं कात्यायनी। साल की सबसे बड़ी पूर्णिमा कार्तिक पूर्णिमा की आपको ढेर सारी शुभकामनाएं। ओम नमः शिवाय, ओम नमो भगवते वासुदेवाय। शिव केशव का सबसे प्रिय माह है कार्तिक। इस वीडियो में हम कार्तिक पूर्णिमा की संपूर्ण पूजा विधि जानेंगे। तो आइए सबसे पहले शुभ मुहूर्त जान लें। कार्तिक पूर्णिमा की तिथि है 11 नवंबर 2019 के शाम के छह बजकर एक मिनट से लेकर 12 नवंबर के शाम के सात बजकर चार मिनट तक। पूर्णिमा उदया तिथि 12 नवंबर को है, इसलिए कार्तिक पूर्णिमा का व्रत, सत्यनारायण की कथा और कार्तिक पूर्णिमा की पूजा भी 12 नवंबर को मनाई जाएगी। पूजा के लिए शुभ घड़ियां यानी कि अमृतकाल है 12 नवंबर के शाम 4 बजे से लेकर साढ़े पाँच तक। अभिजीत मुहूर्त सुबह के ग्यारह बजकर सैंतीस मिनट से लेकर दोपहर के बारह बजकर बाईस मिनट तक, अड़तालीस मिनट से लेकर चार बजकर बारह मिनट तक। दोस्तों, कार्तिक के माह में दीपदान का इतना महत्व क्यों है और दीपदान एक्चुअली क्या है? किसी भी मंदिर में दीपक को प्रज्वलित करना ही दीपदान है। कार्तिक मास की पूर्णिमा कृतिका नक्षत्र में होती है, इसलिए इस मास का नाम कार्तिक पड़ा, कृतिका से कार्तिक। और कृतिका नक्षत्र का स्वामी भी कार्तिक देव हैं। कार्तिक देव महादेव के सुपुत्र हैं, जिन्होंने तारकासुर का वध किया था। कार्तिक देव का तत्व है अग्नि और दीप तो अग्नि का ही स्वरूप है। अब आप समझ चुके होंगे कि कार्तिक मास में कार्तिक देव के सम्मान में दीपदान का महत्व है। वैसे कार्तिक पूर्णिमा को ही देव दीपावली मनाई जाती है, जो कि वाराणसी में बड़े धूमधाम से मनाई जाती है। इस दिन महादेव ने त्रिपुरासुर का वध किया था, जिसके जश्न में सभी देव देवताएं दीपावली मनाते हैं। देव देवता आज दीपावली मनाते हैं और हम धरती पर कोटि-कोटि दीपों का दान करते हैं। कहते हैं कि इस दिन जो भी जीव प्राणी हो, कार्तिक दीप के दर्शन मात्र से जीवन चक्र से मुक्ति पाते हैं। कार्तिक स्नान का बहुत बड़ा महत्व है। पूरे महीने भर कार्तिक स्नान नहीं कर पाए तो कम से कम आज ब्रह्म मुहूर्त में यानी कि 3 से 5 के बीच गंगा स्नान या किसी भी पवित्र नदी में स्नान अवश्य करना चाहिए। यदि आज नदी या समुद्र स्नान नहीं कर पाए तो साधारण स्नान ही सही, मन चंगा तो कठौती गंगा। स्नान के बाद संकल्प अवश्य लें। आज दान का अत्यधिक महत्व है। अपने समर्थ और इच्छा अनुसार दान अवश्य करें। सत्यनारायण व्रत व कथा करने के लिए पूर्णिमा तिथि सर्वोत्तम होती है और कार्तिक पूर्णिमा श्री हरि विष्णु जी का सबसे प्रिय है, इसलिए आज आप कथा अवश्य कराएं। ऊपर दिख रहे आई बटन को दबाकर हमारे चैनल में संपूर्ण सत्यनारायण व्रत की कथा सुन सकते हैं।
पूर्णिमा की मेन पूजा शाम को ही की जाती है। कार्तिक पूर्णिमा में खास गणेश जी, महादेव, कार्तिक देव, हनुमान जी, श्री हरि विष्णु जी, माँ लक्ष्मी जी, कुबेर देव जी और तुलसी मैया की पूजा की जाती है। इसमें सबसे मुख्य है चांद को अर्घ्य देना। पूजा आरंभ करने से पूर्व स्नान करना उत्तम रहेगा, परंतु यदि ऐसा संभव ना हो तो कम से कम मुंह हाथ पैर धो लीजिए। जिस तरह हमने दीपावली को घर के हर कोने में दिए जलाकर सजाया था, ठीक उसी तरह आज भी घर के कोने-कोने को दिए से सजाना है। सर्वप्रथम गणेश जी की ही पूजा करें। ओम गम गणपतये नमः मंत्र का उच्चारण करते हुए गणेश जी की पूजा करें, उन्हें दूर्वा चढ़ाएं, फूल चढ़ाएं, भोग चढ़ाएं। प्रार्थना करें कि आपकी कार्तिक पूर्णिमा की पूजा निर्विघ्न संपूर्ण हो। आज त्रिपुरारी पूर्णिमा है, इसलिए महादेव के समक्ष पांच कोनों वाला दिया प्रज्वलित करें। आप दिए में पांच दिशाओं में पांच बत्तियां लगाकर भी दीपक प्रज्वलित कर सकते हैं। इसे सुई की दिशा में यानी कि क्लॉकवाइज डायरेक्शन में प्रज्वलित करें। पांच कोनों वाला दीपक इसलिए क्योंकि महादेव को पांच अक्षर बेहद प्रिय है। पंचाक्षरी मंत्र ओम नमः शिवाय, पंच तत्व, इसी तरह पंचमुखी दीपक। महादेव के ही अंश अवतार हनुमान जी की भी आज खास पूजा करते हैं, इसलिए आज हनुमान चालीसा का पाठ अवश्य करें। आदि लक्ष्मी मंत्र। सुरगण वंदित सुंदरी माधवी चंद्र सहोदरी हेममये, मुनिगण वंदित मोक्ष प्रदायिनि मंजुल भाषिनि वेदनुते, पंकजवासिनि देवसपूजित सद्गुणवर्षिणि शांतियुते, जय जय हे मधुसूदन कामिनि आदि लक्ष्मी परिपालय मम। अमावस्या तिथि पर माँ लक्ष्मी की पूजा तो हम करते ही हैं, क्योंकि उनका जन्म तिथि ही अमावस्या है। इसी तरह पूर्णिमा तिथि पर उनके भाई चंद्रदेव के पूजा के साथ ही माँ लक्ष्मी की पूजा भी की जाती है। मंत्र है ओम चंद्र सहोदर्यै नमः। कौड़िया, गोमती चक्र, चंदन की धूप और लाल कमल के फूलों से माता की पूजा करें। कार्तिक मास में श्री महाविष्णु ने कुबेर देव जी को आज्ञा दिया था कि जो कोई उनकी पूजा करे उनके भंडार भर दे। कुबेर जी का मंत्र है ओम यक्षाय कुबेराय वैश्रवणाय धनधान्याधिपतये धनधान्य समृद्धि में देहि दापय स्वाहा। फिर कार्तिक माह के कृतिका नक्षत्र के स्वामी कार्तिक देव की पूजा करें। कार्तिक देव की पूजा संतान प्राप्ति के लिए किया जाता है। रियल एस्टेट और डिफेंस उनके लिए भी इनकी पूजा खास लाभप्रद है। कार्तिक देव के लिए भजन गाए जाते हैं, जिसके गीत काव्य आप स्क्रीन पर देख सकते हैं। हरे मुर्गा हरे मुर्गा शिव कुमारा हरो हरा, हरे कंधा हरे कंधा हरे कंधा हरो हरा, हरे षण्मुखा हरे षण्मुखा हरे षण्मुखा हरो हरा, हरे वेला हरे वेला हरे वेला हरो हरा, हरे मुर्गा हरे मुर्गा ओम मुर्गा हरो हरा।
स्क्रीन पर कार्तिक देव के कुछ सरल मंत्र भी दिए गए हैं, जो आपको सबसे सरल लगे उसका जप करें। आज तुलसी मैया के समक्ष घी का दीपक प्रज्वलित करें और ओम तुलसाय नमः मंत्र का जप करें। कई लोग आज ही तुलसी विवाह करवाते हैं तो इसकी विधि और कथा आप हमारे चैनल में पा सकते हैं। अब बारी है वन ऑफ द मेन पूजा की, जहां से चांद का दर्शन मिलता है वहां एक आसन बिछाकर चांदी का एक बर्तन रखना चाहिए। इस चांदी की कटोरी में दूध भरना चाहिए। इसे इस तरह रखिए कि चांद की किरणें उस पर पड़े। इसके साथ ही आसन पर सफेद रंग के फूल, जुड़वा केले, तांबूल यानी कि पान के पत्ते पर एक रुपये का सिक्का और एक सुपारी रखना चाहिए। दीप और सुगंधित अगरबत्ती जलाइए। ये सब चंद्रमा को नैवेद्य सा अर्पण करना चाहिए। जल में अक्षत यानी कि साबुत चावल मिलाकर चंद्रमा को अर्घ्य दें। इन मंत्रों का जाप करें। ओम श्रीं श्रीं श्रौं सः चंद्रमा से नमः। ओम ऐं क्लीं सौमाय नमः। ओम श्रीं श्रीं चंद्रमसे नमः। चंद्र का गायत्री मंत्र इस तरह है। ओम भूर्भुवः स्वः अमृतांगाय विद्महे कलारूपाय धीमहि तन्नो सोमो प्रचोदयात्। पूजा के बाद दूध को प्रसाद के रूप में स्वीकार करें। इस तरह करने से आपके मन को शांति और आपके संतान की रक्षा भी होगी। महिलाओं को गर्भस्थ समस्याएं भी मिट जाएंगी। एक खास बात, देवोत्थान एकादशी को भगवान चार माह के निद्रा के पश्चात जागते हैं और कार्तिक पूर्णिमा के दिन ही वे अपना पहला अवतार मत्स्य अवतार धार कर शंखासुर का वध करते हैं, जिससे पृथ्वी पर पुनर्निर्माण का कार्य आसान हुआ था। उसके प्रतीक हम जमीन में ही एक छोटा सा गड्ढा खोदकर उसे दूध से भरेंगे। गड्ढे में मोती या पीतल से बनी मछली डालकर उसकी पूजा करते हुए महामत्स्याय नमः मंत्र का उच्चारण करेंगे। पूजा के बाद इस मछली को ब्राह्मण को दान कर देनी चाहिए।
दोस्तों ये है दोस्तों ये है कार्तिक पूर्णिमा की संपूर्ण पूजा विधि। आशा है आपको यह वीडियो अच्छी लगी। अभी मुझे इजाज़त दीजिए, हम फिर मिलेंगे अगली वीडियो में। स्वस्ति।